हेलो या नमस्कर दोस्तों मैं हूँ सूरज आप सभी का बूद बूद स्वागत करते हैं हमारी इस चैनल पे दोस्तों आज की इस वीडियो में वार्साप पे एक जबबर्दस फीचर्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ साती साथ आपको step by step apply करके दिखाऊंगा क्या है इसका process और किस तरह से आपको apply करना है सो वीडियो को सूर से लेके last तक देखते रही है step by step मैं आपको apply करके दिखाऊंगा सो यहाँ पर screenshot पर आप देख सकते हैं यह जो payment करने का जो options है यह option आ गया है यह features को नया add किया गया है इससे पहले आपने सुना होगा कि phone पे, paytm, google पे यहाँ से आप payment कर सकते हैं आपने bank account लिंग करके लेकिन हाली में कुछी दिन पहले launch किया है जहाँ पर होड़ सब पे आप अपने bank account को लिंग करके किसी भी बंदे को UPI थुड़ू या फिर bank में या फिर QR code को scan करके अराम से payment कर सकते और एक चीज मैं आपसे clear कर देता हूँ phone पे, google पे, paytm इन तीनों app पे आप जिस तरह से भीमी UPI ID बनाने के लिए जो mobile number से आप account खोलते है उनी mobile number आपके bank account में link होना चाहिए तो same process यहाँ पर भी है, जो mobile number से आपका WhatsApp account खुला रहेगा ओही mobile number कोई भी bank में link होना चाहिए तबी जो है, ओ bank आपको fetch करके आपका UPI ID बनेगा तो यह बात आपको धियान में रखना है अगर मानिये हैं, आपका WhatsApp खोला है किसी दूसरा number से और आपका bank account में link है कोई दूसरा number तो यहाँ पर आप UPI ID create नहीं कर सकते है, WhatsApp है तो सबसे पहले ध्यान रखे, दोनों number एक ही होना चाहिए इस वीडियो में मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ किस तरह से आपको UPI ID create करना है किस तरह से bank account को link करना है अपने WhatsApp पर तो उससे पहले यह features अगर आपके WhatsApp में दिखाई दे रहा है अगर आप चैनल पे नए है तो प्लीज सबस्काइब कर लिजे बेल आइकन घंटी आएगा उसको दबा लिजे इसी तरह कर knowledgeable वीडियो आगे जाके देखने के लिए अगर अभी तक आपने Instagram पे follow नहीं किया है तो ID number flash कर रहा है जाए Instagram पे follow करिये जो भी सबल करना है वहाँ पर कर सकते तो friends अभी में आगया हूँ mobile के screen पर अभी play store में जो होड़ सा messenger app मिलता है वो आपको download कर लेना है install कर लेना है open कर लेना है basic सा बात है आपका mobile में open ही रहेगा तो simply इसको open करना है जैसे open करेंगे इस तरह का interface आपके सामने में आ जाता है अभी उपर के corner पे देखिए यहाँ पर जो three dot का option देखने को मिल जाता है simply में यहाँ पर click करूँगा तो जैसे यहाँ पर click करूँगा कुछ option आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है जैसे हमेसे की तरह रहता है लेकिन सिर्फ बीच में यह payment का option दिया गया है तो simply इसको में open करूँगा जैसे open करूँगा इस तरह का interface आपके सामने में आ जाता है अभी यहाँ पर payment history आपको देखने को मिल जाता है जो जो transaction आपने करी होगे जो भी आपने पैसा transaction किया होगे पूरा का पूरा history यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है next में यहाँ पर payment method आपको select का लेना है add payment method लिखा है यहाँ पर click करके भी आप add कर सकते है यहाँ फिर plus का icon भी दिया गया है इसके regarding अगर कुछ भी सावाल या फिर आपको help line की जरूरों थे यहाँ से help करके आप कोई भी customer से बात कर सकते है यहाँ पर ID क्या बनना है Bheem UPI ID यहाँ पर बनने वाला है नीचे में देखिए यहाँ पर new payment का option भी जाता है यहाँ पर click करेंगे तो आपको same process same जगे पर लेके जाएगा जहाँ पर आपको payment method add करने के लिए बोलेगा तो simply यहाँ पर मैं कोई भी एक बन्दे को select कर लेता हूँ जिससे मैंने बात किया है तो यहाँ पर उसको मैंने open कर दिया अभी यहाँ से chat बगर किया है तो उपर में देखिए 3.00 का option मिज़ाता है तो यहाँ पर नॉर्मल सा बात है जो पहले फीचर था wallpaper, settings, search, block करने का, chat, clear करने का तो ओप्सन आपको basic की यहाँ पर देखने को मिज़ाता है लेकिन यहाँ पर payment करने का option कहाँ पर है तो simple सा बात है नीचे में देखिए यह जो option आपको दिख रहा है gallery पहले यहाँ से photo अगर भेज सकता था तो यहीं पर यह आपको option दिखने को मिलगा ध्यान से देखिए यह इस जग़ पर इस option पर जैसी क्लिक करने इस तरह का pop-up आपके सामने में आ जाता है अब यहाँ पर देखिए document, camera, gallery जो जो option पहले मतलब basic रहता था वो सब यहाँ पर है सिर्फ यहाँ पर बीच में देखिए payment का option यहाँ पर लगाया गया है उसके बाद में यहाँ पर देखिए location, contact सब है लेकिन सिर्फ बीच में यह payment करने का option है इसको लगाया गया है तो simply यहाँ पर में click करूँगा, अभी आपने जो number देके whatsapp खोले है, वो mobile number कौन सा bank account में link है तो simply यहाँ सापको bank select कर लेना है, आप चाहे तो यहाँ पर search bar में भी search करके bank account को select कर सकते तो यहाँ पर access bank, HDFC bank, ICIC bank, state bank, मतलब ऐसा कोई bank नहीं है जिसका नाम यहाँ बन नहीं आएगा सब bank यहाँ पर available है, तो आपका जो भी bank account में यह mobile number link है, उसको select कर लेना है तो मेरे यहाँ पर state bank का link है, तो state bank को यहाँ से select कर लोगा, तो इस page पे लेके आ जाएगा अब यहाँ पर देखिए क्या बता रहा है, verify your mobile number, तो यहाँ पर mobile number को verify करवाना है और यहाँ पर देखिए कुछ लिखा है, बताया जा रहा है कि यह number से अभी एक SMS भेजा जाएगा जिसके लिए आपके पास आपके mobile number से 1.5 रूपिया काटा जाएगा SMS चार्ज के दोरान तो ध्यान रहे, आपके mobile number पे balance होना चाहिए क्योंकि 1.5 रूपिया यहाँ पर कटेगा जैसे क्लिक कर दूँगा इस तरह से फेरिपाई होगा अभी यहाँ पर देखिए एक पॉप अप आ गया चोड़ा सा यहाँ पर देखिए डे रूपिया मेरा कट चुका है मेरा सीम के balance है तो अभी यह फेरिपाई होने में थोड़ा बहुत टाइम लगता है आपका network connection कितना भी आचार आएगा फिर भी थोड़ा दिर के लिए time लगेगा तो आपको चिंता करनी की कोई भी बात नहीं है आपको फिलाल यहाँ पर wait करना है तो यहाँ पर देखिए मेरा जो screen है पूरा black हो गया क्योंकि मेरा जो phone है यहाँ पर bank account यहाँ पर कोई भी related login करने की time में यहाँ पर capture नहीं होता है उसके लिए sorry अब यह मत सोचिए कि आगे का वीडियो भी यहीं से ही बंद होने वाला है ऐसा कुछ भी नहीं है थोरा सा बैठा रही है जब यह login हो जाता है तो उसके बाद में आपको आगे का process दिखाता हूँ तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल वर्खुबी से दिखाया है लेकिन यहाँ पर capture नहीं हुआ है तो नीचे में यहाँ पर आपको done कर देना है तो जैसे ही done कर देंगे आपको इस page पर लेके आ जाएगा अभी यहाँ पर देखे जो bank account को मैंने अभी select किया था state bank of india तो यहाँ पर देखे payment method के option पर यहाँ पर आपको दिखने को मिल जाता है अभी मैंने इस bank account को link किया है तो यहाँ पर देखे लास्ट में account number upi यहाँ पर बता रहा है कि यह upi थूरू link हो चुका है ठीक है और यहाँ पर देखे मेरे hotspot पर जो logo है वहाँ पर दिख जाएगा और जो नाम है यहाँ पर दिख जाएगा और साती सात यहाँ पर देखे upi id number भी देखने को मिल जाता है जो थोड़ी दिर महले मैंने बनाया वो upi id यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर आप देख लीजिए सब कुछ आची तरह से बढ़ावर हुआ है कि नहीं है upi id मिल जाता है second में आता है scan qr code कोई भी shop में कोई भी बार में कोई भी shopping महल में जो भी qr रहेगा आगर आप payment करना चाहते है तो आराम से यहाँ पर कर सकते है चलिए मैं one by one आपको दिखा देता हूँ तो सबसे पहले जो option आपको मिलता है upi id sent to यहाँ पर आपको क्लिक करना है तो इस तरह का pop up आ जाएगा अब यहाँ पर देखे बता रहा है entire upi id तो जो upi id number होता है वो आपको यहाँ पर डालना है और डालने के बाद में यहाँ से आप आराम से upi id थुरू किसी को भी आप payment कर सकते है पैसा आपका directly bank account से कटेगा second option जो आता है scan qr code simply इस पर click करना है तो यहाँ पर देखे camera open हो च तो basic सा बात है आप भी बात ही कर रहे होंगे किसी से चैट कर रहे होंगे तो मैं यहाँ पर फिलार किसी एक को यहाँ पर open कर देता हूं इस बंद Lawrence को और यहाँ पर देखे इसको में पैसा भेजना चारता हो तो इस on-較 पर देखे इसे जो बंदा है इस नमेनट roam पूराना का जो option है available नहीं है इसलिए इसको मैं पैसा भेज नहीं सकता हूँ what's up to what's up through अगर उसके पास में भी payment करने का option रहेगा तो मैं what's up to what's up आराम से भेज सकता हूँ कोई भी दिक्कत या problem नहीं होगा तो फिर से मैं back में आ गया अभी यहाँ पर जो मैंने थोड़ी दिर पहले मेरे state bank को यहाँ पर link किया था payment method के option यहाँ पर तो simply आभी करना क्या है इसको उपर मैं आपको click करना है तो जैसे ही click करेंगे आप यहाँ पर तो आपको एक दूसरा page पर लेखे आ जाएगा कुछ इस तरीके से अभी यहाँ पर देखिए bank account details उपर में लिखा है जो भी आपका bank account details है तो state bank का अभी यहाँ पर देख जाएगा UPI ID भी नीचे में दिख जाएगा और basic payment method है यहाँ पर details देख जाएगा change UPI pin अगर आप चाहे तो यहाँ से pin को change कर सकते है UPI pin को और यहाँ से forget भी कर सकते है अगर आप by chance भूल जाते है UPI pin को तो यहाँ से forget कर सकते है कोई भी help के लिए यहाँ पर click कर सकते है तो उपर में देखिए three dot का option मिल जाता है simply इससा बात है यहाँ पर आगर आप click करेंगे तो दो option आपको यहाँ पर available मिल जाएगा switch payment method का option मिल जाएगा और remove payment method तो यहाँ से आप अपने bank account को unlink कर सकते है delete कर सकते है आराम से तो यह option भी यहाँ पर available है चायो तो आप एक गंटा के लिए भी use करके इसको remove कर सकते है तो बहुत ही मज़दार है बहुत ही मज़दार का trick है मेरे को तो भाई बहुत ही आच्छा लगा यह method और यह option देखा और यह system देखे आपको कैसा लगा comment में जरूर बताएगा इसी के साथ में इस वीडियो आपको कैसा लगा comment करके मेरे को जरूर बताएगा और साथी साथ एक like तो बनता है और जो बंदर चैनल पे नहें आये है subscribe के साथ-साथ bell and घंटी को प्रेस कर लिए इस ट्रिक के लिए इस वीडियो के लिए इस payment method के लिए अगर आपको कोई भी सवाल कोई भी problem आता है कोई भी सवाल करना चाते तो इस वीडियो के नीचे में comment करें में 12 घंटा पहले ही आपके पास में आपका answer पहुँच जाएगा तो चलिए मिलते आगले किसी नए वीड पर तब तक के लिए जय हिंद जय भारत